नमस्कार मैं हूँ रंजीत कुमार और शुरू हो गया है आपका पसंदीदा शो देश का मूड मीटर दोस्तों जैसा कि आप हर रोज मूड मीटर घुमा कर देश को बताते हैं कि भारत के बड़े मुद्दों पर आप क्या सोच रहे हैं आपकी क्या राय है तो आज भी आप अ मोबाइल निकाल कर तयार हो जाएए बस आपकी स्क्रीन पर आने ही वाला है वो QR कोड जिसके जरिए आप देश को बताते हैं अपनी राय बस QR कोड स्कैन करते ही आपके मोबाइल पर एक लिंक खुलेगा और उसे क्लिक करेंगे जैसे ही आप आपके सामने सवालों की एक लि काम मिलता है तो आईए अब सिधे आज के मुद्दे पर आते हैं शराप घोटाले में आज बहुत कुछ हुआ सियासी मैदान से लेकर कोड के अंदर काफी गहमा गहबी रही आज दिल्ली हाई कोड में केजरिवाल की ओर से उनके गिरफ्तारी पर दी गई आज क्या पर सुनवाई हुई लंबी बहस में केजरिवाल की ओर से जो दलील दी गई उसे सुनकर आपको एक बार गी हसी आ सकते हैं भाई आप सोच रहे हैं कि ऐसा क्या कहा उन्होंने तो हम बताते हैं आपको सिलसलेवार तरीके से केजरिवाल जी अब कह रहे हैं कि उनसे पूछताच किये बिना ही उन्हें गिरफ्तार क्यों कर लिया गया उनके वकील सिंग भी ये भी कह रहे हैं कि चुनाव के ठीक पहले उन्हें गिरफ्तार क्यों किया गया भाई ED ने जब आपको 9 समन दिये थे तो क्या आप सो रहे थे हर बार ED के समन को आप गलत बताते रहे और समन समन का खेल खेलते रहे तो क्या ED आपके साथ अब ऐसे में ED को क्या करना चाहिए ये जवाब भी आपकी को देना चाहिए जाँच एजनसी को जाँच करनी होती है भाई आपकी तरह अगर चिठी-चिठी का खेल खेलना होता तो अलग बात होती तो केजरिवाल के वकील की अगली दली ले थी कि किसी ने आरोप लगा दिया तो क्या गिरफ्तार कर लोगे सर जी आरोप लगेगा तो जांच होगी और जांच में सहयोग के लिए समन पर जाना पड़ेगा तो किसी आरोपी को ऐसे ही छोड़ दिया जाया अगर आप कह रहें कि अगर आरोप लगा दिया तो हमें गिरफतार नहीं करना चाहिए तो अगर आरोप लगाने पर गिरफ्तार नहीं अगर होगा आदमी तो कब गिरफ्तारी होगी उसकी ये भी आपको बताना चाहिए फिर केजरिवाल के वकील ने कहा कि E.D. साबित नहीं कर पाई कि मेरी गिरफ्तारी क्यों की गई जवाब में E.D. की तरफ से E.S.G. S.V. राजू ने कहा कि केजरिवाल के खिलाफ उनके पास पुखता सबूत आरोपियों के बयान हैं, हवाला कारोबारियों के बयान हैं, वाटसेप चैट हैं, और तो और मनी ट्रेल भी है ये दूसरा मौका है, जव E.D. की तरफ से साफ साफ कहा गया है कि अर्विंद केजरिवाल के खिलाफ उनके पास ऐसे सबूत हैं, जिससे कि इस पूरे भोटाले में, शराब भोटाले में, उनकी सनलिप्ता साफ साफ दिखाई दे रही है हर दलील पर E.D. ने मुकमल जवाब दिया एक तरीके से, फिर कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया जड़ा देखिए, सुनिए क्या हुआ आज दिन तो ये तो हुई कोर्ट की बात, अब हम आपको कोर्ट के बाहर ले चलते हैं आम आदमी पार्टी ने आज केजरिवाल के सेहत का मुद्दा उठा दिया पार्टी कह रही है कि सर्जी की सेहत लगातार गिर रही है आतिशी ने कहा कि 12 दिन में 4 किलो वजन कम हो गया है अरविंद केजरिवाल का मगर जेल प्रशासन ने भी जो कहा है और जो एडी के सुत्र बता रहे हैं दोनों की तरफ से एक बात जो कही जा रही है वो ये कि अरविंद केजरिवाल बिलकुल ठीक है और जो आतिशी कह रही है उस दावे में कोई सच्चाई में जब वो एडी की कस्टडी में थे तो तीन बार उनका शुगर लेवल गिरा एक बार उनका शुगर लेवल 46 तक पहुँच गया जो किसी भी व्यक्ति के लिए जान लेवा साबित हो सकता है अर्विंद केजरिवाल जी का पिछले 12 दिन में साड़े 4 किलो वजन घट गया है तो सवाल एभी है कि आतिशी के पास 79 किलो वजन का फिगर कहां से आया सवाल एभी है कि आतिशी जो कहती है वो हर बार सवालों के गेरे में खड़ा होता है जैसे कि उन्होंने कल कहा कि BJP की तरफ से उन्हें इस बात का दबाव है कि वो अगर अपना करियर बनाना चाहती है और अगर जेल जाने से बचना चाहती है तो वो BJP जोईन करें लेकिन उन्हें नाम नहीं बताया कि आखिर किस आद्मी ने BGP की तरफ से किस नेता ने उनसे बाते बैंगे एए नतीजा ये है कि आज दिल्णी बीजेपी की तरफ से उनको मानहानी का नोटीस समा दिया गया कि हमने कली का था कि आप भीट बोल रही है माफी माँगी है उन्हें नहीं माँगी हमने Defamation का नोटिस दे दिया है हमने उन से चार बाते पूछी है कि कौन सा वो रिश्तेदार है वो नाम बताएं जिसका वो जिक्र कर रही है किसे व्यक्ति ने बात की उसका नाम बताएं कैसे संपर्क किया गया मिल के किया फोन पे किया और अगर फोन पे किया है तो अपना फोन जमा कराएं उसका नम्मर बताएं अब डेफिमेशन का केज नोटिस दिया है पंदरा दिन के अंदर जवाब देते हैं ठीक है नि तो आगे प्रोसीडिंग्स खुली हैं सिविल भी और किर्मिनल भी लेकिन आतेशी मार लेना आप खास करके बीजेपी के नेताओं से माफी मांगनी पड़ी है क्या मालूम इस बार भी आतेशी मार लेना कोई ऐसा ही कोई कदम उठाना पड़े शराब कांड में एक तरफ केजरीवाल अंदर हैं तो संजै सिंग जमानत के बाद जेल से बाहर निकलने ही वाले सवाल ये भी ह है खिवालों का एक बार आपसे भी जवाब लें प्लस हमारे जो साथ महमान हैं उनके पास भी चलें और उनसे जानने की कोशिश करें कि इन सवालों पर उनके जवाब क्या है तो सब से पहले हम उन सवालों का जिक्र करते हैं जिस पर कि आज आज आपको देश का मूड मीट जिस पर आप जवाब देंगे तो आज देश का मूड मीटर उठेगा और आगे लोगों को पता लगेगा कि इन मुद्दों पर इन सवालों पर देश क्या सोच रहा है तो एक बार ज़रा सवाल दिखाया जाए सवाल नंबर एक आम आदमी पार्टी ने केजरिवाल के वजन ग सवाल नंबर दू कि क्या एडी के चुनाव एडी ने चुनाव प्रभावित करने के लिए केजरिवाल को गिरफ्तार किया जैसा कि आम आदमी पार्टी के वकील ने आज कोट में आरोप लगाया इस पर आप क्या सोचते हैं आपका बयान सरासर गलत है ऑप्सन बी आरोप सवाल नंबर तीन संजय सिंग के बाहर आने से मैडम सीम का पता क्या कट गया है या कट जाएगा इस सवाल के जवाब में आपने केजरिवाल की गिरफ्तारी पर सवाल उठाए इसे आप कैसे देखते हैं आप्सन ए है एडी ने एकदम सही किया है आप्सन बी है पहले पूछताच होनी चाहिए थी फिर गिरफ्तारी होनी चाहिए थी और आप्सन सी है कि नौ समन पर केजरिवाल क्यों नहीं गए इस बाद का भी जवाब देना चाहिए और जरा आप सवाल नंबर पांच आखरी स सही है और ऑप्सन और ऑप्सन सी है कि सच है तो आतिशी को नाम बताना चाहिए कि आखिर बीजेपी का वो कौन नेता था और उनका वो कौन रिष्तिदार था जिनके बीच में ये बातें हुई है तो ये उस सवाल है जिसका जवाब आपको देना है और उन जवाबों के जरिये ही देश का मूड मीटर घुमेगा और आप क्या सोच रहे हैं ये आप हमें बताएंगे और हम देश को बताएंगे कि इन सवालों पर देश की राय क्या है इस बीच हम चलते हैं अपने मेहमानो के पास हमारे साथ आज आरपी सिंग हैं बीजेपी के प्रवक्ता पृती पांडे राजनितिक विशलेशक आकाश दीप मूनी राजनितिक विशलेशक और प्यूश जोशी राजनितिक विशलेशक के तौर पे हमारे साथ जुड़े हुए हैं प्यूश जोशी आम आदमी प अभी शेक मनु सिंग्वी ने कही कि भाई ये लेवल प्लेइंग फिल्ड इससे बिगड़ गया लेवल प्लेइंग फिल्ड जो है वो इससे खतम हो गया आपने चुनाओ के पहले आम आदमी पार्टी के नेता को गिरफतार कर लिया आप चाहते हैं कि पार्टी खतम हो जाया इसलिए इस तरीके की साजिश हो रही है बही क्या इडी की जिम्मेदारी इस देश में लेवल प्लेइंग फिल्ड मुहिया कराने की है कि सब को बराबरी का हक मिले सब लोग बराबर तरीके से चुनाओ लड़ें ये अबसर मुहिया कराना इडी का काम है या इडी का काम की जो अपराद हुआ है, जो घपला घोटाला हुआ है, उसकी जाच करना है। जो घपलाद हुआ है, जो घपलाद हुआ है, उसकी जाच करना है। कि ये लोग प्रास्न हुडा रहे हैं केजरी वाल को रेस्ट को टाइमिक को लेकर कहने कि केजरी वाल को इस समय रही है जब कि चुनाओं सिर्पर है और इसलिए ये जान कर किया गया सबक्त ये कि केजरी addition तब समंगने शू होता है। adequate, को जसम बारा कोंहें बशाना बनाते थे। पासना की लिए जाना थे, कभी जंडलस कोई वहां पर बंगलोर में कहीं अपने सेज्च के लिए जाना था। कभी चनौ के लिए जाना है, कभी सेमडी सेशन है, हर बार ये कोई नहा बाना बनाते थे, पर ये बाना नहीं बना रहे थे, असल में ये कोशिश कर रहे थे कि मैं किस दंग से इसको ले जाओं, लोग सबा चनौ के पास ले जाकर, और कोशिश करूं कि मैं उस समय अलेक्शन क लोग समा एलेक्शन के पास ले जाकर और जब एलेक्शन के समय मैं जाओंगा और उत्तर नहीं दूँगा इनको यही रण दिती थी कि तब तक समन को टालते रहो जब तक की ED मजबूर न हो जाए गिरफ्तारी के लिए और जब गिरफ्तारी हो जाए तो फिर अपना विक्टिम कार्ड निकाल कर खूब खेलो चुनाओ आई रहा है देखिए रंजे जी यह आपका प्रेजंशन है और यह फैक्ट्वल नहीं है यह मतलब कि तथ्य नहीं है क्यों तथ्य नहीं है और किसी बार अर्विंद केजरिवाल नहीं पेश हुए यह भी तथ्य है अगर यह भी कादीजी के तथ्य नहीं है अब मैं आपको तथ्य बताता हूं जो कोट ने कहा है ठीक है जो आपकी वार्णी है वो तथ्य हम मानते हैं पर कोट की जादा मानते हैं ओनरेबल कोट ने दो तीन रेक्रमेंडेशन दियें उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि एडी के वकील ने आज किया कहा कि finding of the actual proceeds of crime is irrelevant मतलब कि proceeds of crime find करना irrelevant है मतलब कि आज तब तो जो जो बोला जा रहा था process of crime है वो कोट में एडी के lawyer ने बोला कि वो irrelevant है अब आपने अपनी सुवधा के अनुसार से आपने एक चीज निकाल ली उसमें से अब उसमें से चार चीज़े मैं ऐसी आपको बताता हूँ जिसका जिकर आप नहीं करेंगे ED ने कहा कि भाई ROP के बयान है अरविंद केजरिवाल को लेकर हवाला कारोबारियों के बयान है अरविंद केजरिवाल को लेकर हमारे पास WhatsApp चैट है जो अरविंद केजरिवाल की तरफ इशारा करते हैं हमारे पास और तो और Money Trail है वो भी बताते हैं कि अरविंद केजरिवा की सनलिप्तता है इसमें हमने कोई अंधेरे में तीर नहीं मारा अब यह बात आप नहीं कहेंगे आप वह बात उठाएंगे उसमें से जो कि प्रोस्ट पीए में लेके प्रावधान कहते हैं कि अगर मनी ट्रेल इस्टैबलिश नहीं भी होता है तो भी यह आरोप निराधार न चले ठीक है मैं आपको आप आप में एक तो आप आप अपना पांच मिंड का बोलते हैं फिर मुझे 10 सेकंड देता है फिर खुद 5 सेकंड देता है आप एक उसमें से एक फैक्ट लेकर आएंगे और आप हमको बताएंगे कि ऐसा नहीं ऐसा है तो मुझे बोलना पड़ेगा नहीं बोलिए नहीं अब आप भी बोलिए अप ही बोलिए अप ही up and Nothing has been recovered, मतलब अभी तक proceeds of crime recovered नहीं हुआ है, Justice ने बोला, यहां पर राजु जी ने नहीं बोला, Justice फरना, Honorable Justice फरना, दूसरा statement, there is no trace, मतलब कि अभी तक money trail नहीं है, Honorable Court नहीं कहा है, जब उन्होंने बेल दिया था संजे सिंग को. अभी संजे सिंग की बात नहीं हो रही है, बात संजे सिंग की नहीं हो रही है, बात अरविंद केजरिवाल की हो रही है, आप कहां का मामला, कहां आप फसा रहे हैं? एक साईज के बारे में कौ गोट बोल रहे हैं एक चीज और भूल रहे हैं अकाश दीपमुनी उसी कौर्ट ने कहा है कि संजय सिंग के केस को इसी केस केरे किसी He Εमें गुदे लगा New Day ओ 안 सेमेंटिक्स सही सही यूज़ कर रहे हैं तो संजय सिंग का मामला अरविंद केजरिवाल में लेकर क्यों रहे हैं अरे रहा एक्साइस स्कैन के बारे में मात कर रहा हूं लेकिन मैं कह रहा हूं कि प्रेसिडेंस के तोर पर इसको या किसी तरीके से रेफरेंस के तोर पर दूसरे मामले में इसको कोट नहीं किया जाएगा और और तो और उन्होंने इस मामले में संजय सिंग को मीडिया से बात करने पर विरोक लगा दिये बही कुछ सोच कही लगाया होगा लेकिन आप वो उठा करके अरविंद केजरिवाल में कोट कर देंगे के लॉयर ने कहा कि money can't be found मैं कोट कर रहा हूँ परफ्रेज नहीं कर रहा money can't be found राजु जी ने बोला है भाई ये संजय सिंग के मामले में है और मैं अगेर कह रहा हूँ कि आप कह रहे हो बिलकुल सही कह रहे हो यह हमने भी कल अपने डिबेट में इसको कोट किया था हमने भी अपने डिबेट में कोट किया था कि ऐसा कोट ने कहा है लेकिन उस संजय सिंग के मामले में कहा है केजरिवाल के मामले पे आज आज पर देखें आप अपरे प्रोडिंसर को बोली है ना राजु ने आज कोट में कहा नी कांट भी फाउंड यह शब्द परफ्रेज नहीं करो कोट कर रहा हो केजरिवाल के अगर गलत गोर रहा हूं और एस जी राजु ने नहीं कहा कि इस मामले में हमारे पास फुक्ता सबूत हैं इस मामले में हम अंधेरे में तीर नहीं मार रहे हमारे पास पुक्ता सबूत है अर्विंद केजरिवाल के खिलाफ हमारे पास बयान है हवाला कारोबारियों के बयान है आरोपियों के बयान है WhatsApp चैट है, हमारे पास Money Trail भी है, ये भी कहा है ना, तो ये भी बताइए ना, आप सेलेक्टिव क्यों हो रहे हैं फिर, अब फिर मैं आपको बताना चाहता हूँ, PMLA में Prevention of Money Laundering ने, सिर्फ Approver के कमेंट्स के बुनियार पे, एक होता है, Inculpatory Statements of Approver, एक Exculpatory Statements, इसमें 9 Statements में स दिनेश अरोरा ने 10 Statements बनाए थे, और साथ है, दिनेश अरोरा वाली बात आप 20 बार कह चुके हैं, हम आप आप आधिवी पार्टी के जब भी कोई सवाल को होता है, तो दिनेश अरोरा का सवाल ले आते हैं, आप तो मैलफाइड ही इंटेंट दिखा रहे हैं, आप समझ रहे हैं ना, ने नी वह बात, जो फैक्ट है, वो फैक्ट है, आकास्ति पुनी, मैं एक कर रहा हूं कि जो फैक्ट है, उस पर कोई सवाल नहीं है, जो आप कह रहे हैं, यह बात मैं भी कह चुका हूँ, उसमें क कौन सी बात है, लेकिन जो सवाल है, उसका जवाब नहीं है ना, आपके पास, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, कि भई आप इस आधार पर गिरफतारी का विरोध कर रहे हो, कि यह चुनाओ के पहले क्यों किया गया, तो भई चुनाओ तक तो आप खीच कर लाए हो इस मामले क तो इसका जवाब आप ही के पास होगा, उसका जवाब भी है, ठीक है, मैं उस जवाब के लिए आओंगा आपके पास, लेकिन अभी ज़रा वक्त है कि एक बार देखते हैं कि इन सारे सवालों पर लोग क्या सोचते हैं, पब्लिक क्या सोचती है, और उन्होंने बड़ी के वजन गिरने का मुद्दा क्यों उठाया, हमने इस सवाल किया था, और उस सवाल की तरफ इसके जवाब को ले करके हम अभी आएंगे, अपने गेस्ट के पास भी, लेकिन उससे पहरे लोगों की राये देखते हैं, और लोग क्या कह रहे हैं, लोग कह रहे हैं, चौसट यानि 65 फिजदी करीब करीब लोग कह रहे हैं, किस सिंफैती बोट हासिल करने की कोशिश हो रही है, इसलिए केजरिवाल के स्वास्त का मुद्दा उठाया जा रहा है, 15 फिजदी लोग मानते हैं कि आम आदमी पार्टी बेनकाब हो गई है, इसलिए इस तरह की बाते कर रह रही है, तो एक बार दूसरे सवाल का भी रुजहान दिखा दीजिए, क्या इडी ने चुनाव को प्रभावित करने के लिए केजरिवाल को गिरफतार किया, जैसा कि आम आदमी पार्टी कह रही है, उसके वकील कह रहे हैं हाई कोर्ट में, इस सवाल के जवाब में कहते हैं कि आपका बयान सरासर गलत है, ऐसा एक 50% दी लोग मानते हैं, आरोप कुछ अद तक सही है, ऐसा 2% करीब 5% दी लोग मानते हैं, और करीब 46% दी लोग मानते हैं, कि एडी अपना काम कर रही है, वो किसी तरीके से, उसको अचुनाव से कोई लेना देना नहीं है, तो ये है लोगों किराए, प्रिती पांडे के पास चलते हैं, प्रिती पांडे, आज बहुत सारी बाते कही गई अर्विंद केजरिवाल के वकील की तरफ से, उसमें बहुत सारी बाते ऐसी भी थी, जिसका इस केस से रिष्टा कम, और वो सियासी बयान जैसे ज़्यादा थे, जैसे क लेवल प्लेइंग फिल्ड की बात कही गई, उसमें कहा गया कि चुनाओ को प्रभावित करने के लिए ऐसा किया जा रहा है, उसमें कहा गया कि आम आदमी पार्टी को खतम करने की साजिश है, इसलिए उनको गिरफतारी की गई है कि चुनाओ के पहले गिरफतार कर लो, पा मैं कर रहा हूं कि क्या आप आपको भी ऐसा लगता है कि ED जिस तरीके से काम कर रही है ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड है देखे रंजी जी जब आम आदमी पार्टी आई थी और पहली बार दिली में इनोंने सरकार बनाया था तो नो डाउट कि हर व्यक्ति को लगता था कि बड़ी इमानदार सरकार है जिस तरह से जुटी कसमे खाया करते थे जिस तरीके से इन्होंने अन्ना हजारे जी का इस्तमाल करते हुए उसी रामलीला मैदान में बड़ी बड़ी रैलियां की अंशन हुए एक बुजर्ग व्यक मैदान से लड़ाई शुरू की थी यही अर्विन केजरिवाल ने आज सारे भरष्टाचारी जो या तो जेल में जाके आ चुके हैं या जेल में हैं या रोपों से घिरे हुए कहीं ना कहीं उनका दामन जो है वो काला हो चुका है वो सारे अर्विन केजरिवाल के सपोर्ट में उसी रामलीला मैदान में दिखे. दूसी चीज़ जो आपने सवाल पूछा, ID अपना काम कर रही है. अगर Арवीन केजरीवाल ने कुछ नहीं किया, तो अरवीन केजरीवाल वाप़ सा जाएंगे. अगर अरव्यन केजरीवाल ने कुछ किया, तो जैसे इनके बहुत सारे नेता जो इनके सिक्षा मंत्री स्वास्त मंत्री सारा मंत्री मंडल जो इनका कैबिनेट है वो जैसे जेल में बैटा हुआ है ये भी जेल महीनों बैठे रहेंगे तीसरी चीज़ देखे जिसके घर में 8 लाग के परदे 20 लाग की कालीन और कोई पत जी जी की जो इन्होंने एक सहान भूती के लिए ये अतिशी जी ने बयान दिया कि इनका लगातार शुगर गिर रहा है बीपी गिर रहा है कि वो कोई भी वेक्ति हो हमारे यां तो बड़े बड़े अंडर वर्ल्ड के लिए भी आधी रात को सुप्रीम कोट भी खुल जाते ह हमारे यहां सबको अधिकार है मानवा अधिकार है तो यह तो दिल्ली की सेटिंग सीम इस समय है लेकिन जिस तरीके से इन्होंने अतिशी जी ने गलत बयान बाजी की है तिहार जेल ने अपना एक स्टेटमेंट जारी किया है जिसमें ये लिखा है कि उनका जो बीपी है है जिसका अर्विंत केजवाल जी को कोई अभी अधिकार नहीं है कि जेल में बैटके ये सीम की तरह पंक पसार के अपने बयान बाजी करें और और दे इसके बावजू दिल्ली जल बोड पे भी बोल जाती है वो तो अभी बहुत सारी चीज़े रंजी जी इनकी सामने आए हैं कि भाई जिस तरीके से आम आदमी पार्टी इस पूरे मामले को परचारित कर रही है जिस तरीके से दिखाने की कोशिश कर रही है कि भाई वो विक्टिम है और उसको एक पॉलिटिकल वेंडेटा के ताहत एक राजनितिक साजिश के ताहत उसको उसके खिलाफ कारवाई अहीं और थे तत्य आएं वो कुछ और कहते तो यह तत्ययों को कब तक ना कारते रहेंगे आप ठीकि толत्ययों को इससलीे नकारा जा रहा है कि तत्य तब बोला चाता है जब उसमें सत्य का पूरդ हो जब किसी तत्यय में सत्य पूटना हो तो वो इमाजनेशन बोर से कपोल कलपना बोला जा सकता उसको तथके का नाम नहीं दिया जा सके जो आफने बोला कि विस अजय सिंग जी के वलने को हें, अगर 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 उह से तो दो उसनchl Inspect Style में के ओध़ पर मेरा सिर्फ यह जो कहना है मैं जो एक इस डिबेट को एक्सपांड करना चाहरा हूं कि जो बात आपने बोला कि मानी सर्वोची नियायले ने संजे सिंग जी के मामले में बोला कि अज़ प्रिसिडेंस इसको यूज नहीं कर सकते हैं तो बिलकुल सही बात है नियायी ग्रूप से अज़ प्रिसिडेंस इसको यूज नहीं कर सकते हैं यही enforcement directorate है जिसने पूरो वर्ती जो bail applications थी संजे सिंग जी की उसमें बोला कि हमारे पास में 32 लाग रुबए का money trail है संजे सिंग जी के खिलाव हमें पता है हमारे पास में जमाने भर के phone के records है हमारे पास में digital evidences है यही enforcement directorate है जिसने संजे सिंग जी की bail का भी विरोध करते हो यही सब बातें बोली थी जो आज वो money से सोधिया जी हो जाए सतेंद्र जैन जी हो जाए मानी मुक्यमंद्री अर्विद्र जिवाल जी हो उनके माने में बोल रही है तो यदि money trail है तो trail में जाईए और ट्रेल जहां है और वहां से recover करी है न पैसा आपको किसने रोका है मेरी ऐसा थोड़ी चलता है कि जब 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 गिरफतारी होगी जब अभी तो आज आज एडी ने कहा है कि आपके बहुत सारी संपतियां जो है हम जब्त कर सकते हैं इसने कर सकते हैं क्योंकि money trail में money trail में वो चीज़ें सावित हो रही है तो अगर अभी कल को यह हो आपकी कहानी चित भी मेरी पटभी मेरी वाला है कि आप कि कारवाई होगी तो कारवाई होगी होगी तो कारवाई कर दिया आप से निवेदा ने आप 45 सेकंड अनिंट्रप्टेट देजिए में प्रूव कर लिए नहीं एक बताइए क्या मैं इसलिए कह रहा हूं आपसे इस बात इसलिए कह रहा हूं क्या यह सच नहीं है कि जब समन जा रहा था तो आप पूछताज के लिए हाजिर नहीं हुए और आ बहुत आराम से प्रूव कर सकता हूं आपको पेश होना पड़ेगा वो पेश हुए और गिरफ्तार हो गए कहां पेश हुए अरविंद केजरिवाल और गिरफ्तार हो गए कमाल कर रहा है आप सरसर गलत बोल रहे हैं न कौन सी पेशी हुए अरविंद केजरिवाल की कहां पेश हुए कि गिरफ्तार हो गए उनके घर पर जाकर के पूल एड़े ने गिरफ्तार किया ना सुनिये ना मेरी बात तो भई हमारा जो पॉइंट अप इंटेंशन था वो यही तो था कि समन इल्लीगल से हैं उसके बाद में जब यह आप गये कि एडी ने को पकड़ के और गिरफतार कर लिया नहीं आप गये समन के खिलाफ कोट गये और कोट ने कहा कि नहीं हमने तो इनके गिरफतारी पर रोक भी नहीं लगा रखा है आप गिरफतार करो इनको तो गिरफतारी हो गई आपकी अब आप रो रहे हैं किया रहे हैं इसे क्यों गिरफतार कर लिया यह बताता है यह बताता है कि एडी ने निस्पक्ष तरीके से और यह लगे कि यह निस्पक्ष है ऐसा यह साबित करने के लिए अगर नहीं खड़े होते अगर देशके नामी गिरामी वकील आज उनकी तरफ से पहर भी कर रहे हैं तो क्या आपको लगता है कि 9 समन्तक इंतजार करती क्या एडी किसी का करती क्या किसी आम आदमी का इंतजार होता है कि नो समन्तक देखिए मेरा बिल्कुल इतना बहुत चोटी सी बात का कहना है इनको पता होना चीए कि ED ने सही बात है कि दिली के CM है आपको जनता ने चुना है आप उस कुरसी पर बैठे इसलिए लगा तार आपको सम्मन दिया गया आप तीसरे समन के बाद, चौते समन पाजवे समन छटे समन के बाद भी नहीं आए क्योंकि आप प्रिपैर नहीं थे आपकी जो जोड़ी का घुटाला खाना उस घुटाले के आपको question answer प्रिपैर नहीं थे जिस एक सांथ मिलके करफशन किया देवार बैठे थे तो उप्वार है लिए उसको उन्दिली के साथ बैठे जो पाजी करके आप अपने स्टेक्पें तैयार कर सके जब नौ समन आ गया इसके बात आपको विरफ्तार राधा जाए शर्मानी ची आमार्थी पर्टी के जिवाल पर इतना विश्वात दिया कि आपके पर लगा इस लगी उसके बारे में अरुट के जिवास भाद करते थे उनी के वकील इनका केस लड़ रहे हैं इसके बावजों ये में प्रेपेर नहीं थे कि आठर दो रहे हैं और जो बाहर है वो भी जाएंगे जैन अरे भाई साम तीक है जरा जरा दो मिनट एक मिनट के लिए रुकते हैं एक मिनट के रुकते हैं और देखते हैं लोग क्या कर रहे हैं इनी सवालों पे आम आदमी पार्टी के लोगों से तो हम राय लही रहे हैं और बाकी जो बीजेपी और बाकी लोग जो कह रहे हों तो आप सुनी रहे हैं जरा ये भी सुन लिजीए कि लोग क्या कह रहे हैं हमारे दर्शक क्या कह रहे हैं इनी सवालों के जवाब में हमने ज़रा सवाल नंबर तीन का रुजान दिखाईए सवाल नंबर तीन हमने पूछा था कि संजय सिंग के बाहर आने से मैडम सीन का पत्ता कड़ जाएगा और इसके जवाब में आप कह रहे हैं कि हाँ संजे सिंग बड़ा चेहरा है ऐसा मानने वाले लोग करीब 44 फिजदी हैं ये चिंता वाली बात हो सकती है आम आदमी पार्टी के मतलब खास करके अरविंद केजरिवाल के लिए 15 फिजदी लोग मानते हैं कि ने ने ऐसा कुछ न सवाल नंबर 4 का भी रुजान एक बार दिखा देते हैं कि कोट में आपने केजरिवाल की गिरफतारी पर जो सवाल उठाये हैं उसे आप कैसे देखते हैं ये एहम सवाल है जिसके जवाब में लोग कह रहे हैं 55 फिजदी यानि कि करीब पर 56 फिजदी लोग हैं जो कह रहे ह कि पहले पूछताच होनी चाहिए थी फिर गिरफतारी होनी चाहिए थी जन्मत किसके पक्ष में है आम आदमी यूं कहें कि आम दर्शक क्या सोचता है वो इन रुजानों से साफ साफ पता लगता है कि इन सवालों पर आम आदमी की राह क्या है अब ये अलग बात है कि आम पार्टी के प्रवगता है कि आज क्या शीगुभा छोड़ा जाए अज क्या एसा कहा जाए जिससे कि पर दिन संसटी बनी रहे और कल आतिशी ने कहा कि और आप साथे किलो वजन गट गया है जेल प्रशासन एडी सब कह रहा है कि ऐसा कुछ नहीं है तो यह सब यह है कि प्रोपेगंडा बनाते रहो जिससे कि यह लगे कि भाई उनके साथ बहुत ज्यात्ती हो रही है और इतनी ज्यात्ती हो रही है उनका वजन लगातार गिर रहा है मुझे रखता रजीद भाई हमको जेलर साथ से सलाह करनी चाहिए और उनको जिल्दी के जो अच्छे डॉक्टर्स हैं जो वजन कम करने के लिए प्रिस्क्रिप्शन देते हैं उनकी जगा उनको रख देना चाहिए अगर तीन देन में साड़े चार किलो वजन कम हो सकता तो उ तो पसा नहीं जांकर लेनी पड़ेंगी तो वैसे वो शुगर के पेसेंट है और उनका वजन गिरना कोई अच्छी बात नहीं मानी जाएगी अगर गिर रहा है वाकई तो और अरविंद केजरिवाल सेहत मंद रहें उनके सेहत को लेकर सबको चिंता होगी क्योंकि दिल्ली के चुने हुए प्रतिनिदी हैं मुख्यमंत्री हैं इसलिए सब की चिंता है उसको लेकर लेकिन मैं कह रहा हूँ कि भाई इस तरह की बाते कही क्यों कही जाती है पहले तो दबाव बना पहले तो ये दबाव वाली बात आई कि पार्टी छोड़ने का दबाव है आज हो गय ये सब ये सब ये सब प्रोपेगंडा है क्या लग रहा है अब उनको पार्टी छोडने वाले दबाव के लिए उनको जवाब देना पड़ेगा अब वो ये जो थूक कर भागने वाला जो प्रसीजर कि हम आज कुछ भी कहते हैं उसको भाग जाएंगे वो मुम्रा चलने व ने आपको रिल्मेंट बना कर रखना जाता है यह नहीं तो उनके असाब से केजरिवाद साब तो सुनीता केजरिवाद जी शुनीता भावी को मुक्वेंति बनाना चाते हैं रखना चाते हैं और इन दोनों को ये जो पलिडिकल पार्टी के जो प्रोसेस के हिस्सा है जो प कहा कि हाँ हमारे पास मनी ट्रेल है यह उन्होंने कहा कि मारत मनी वी है वे इस्टेबलिश एविडिन्स शो दैट किक बैक वर यूस्ट फॉर एलेक्शन कंपेंग इन आप इन गोवा बेनफिश्टी बास आप उफेंस इस क्मिटेड बास यह लगाता हो कहने कि इसमें मनी ट् पैसे प्र कर और यह यह लोग यह यह आपने नोट मैं है और क्हां कि पड्ना नहीं है और आम आभी पार्टी को लों शृरि जग्दीर शर्मा यह सब कसम लिमट नोट में ऐसे फुरी लस्ट है कि जो पैसा कहां और गुमा कर गया और कैसा वंग만 तो इनको लगता है कि जैसे जैसे पहले लोगों को भर्माते रहते थे कि जाहे जो जिसका नाम चाहो उचाल दो कुछ नहीं कोई फरक नहीं पड़ता हलाकि तीन-चार बार मापी मांग चुके हैं इस तरीके से नाम उचालने के मामले में फिर विनको लगता है कि अभी ऐसा क नाम उचे जाहें लेकिन इस बार फिरसे मानानी का मुकदमा मानानी का नोटीस चला गया है पृति पंडे यह तो वो लोग हैं जिनके पास gülo में मसाज सबीदा कि है जब सत्यंद्र जैन को मसाज मिल सकता है इतनी सुविधा मिल सकती तस्वीरें आपको स्क्रीन पर दिखा रहे हैं तो अर्विन केजरिवाल मुख्यमंत्री है साब इनकों तो फिर भी वजन घट रहा है कि देखे रंजी जी अगर आप इडी का आज यह पता नहीं कैसे आपके चैनल पर आके नाशनल टेलिवीजिन पर गलत बयान बाजी करते हैं कुछ पैनलिस्ट इडी का जो बयान है उनके शब्दों में बताती हूं केजरिवाल के खिलाफ ठोश सबूत वाट्सप चैट हवाल करेंगे उनके पक्ष की बात होगी इसलिए जाहिरती बात है उनकी पक्ष में बात करना है तो उनको कोड़ेंगे लेकिन मैं वह पिस चार्लाग का कमोड चार्लाग का कमोड बनाऊंगा तो ये सलेक्टेड एजेंडा के साथ आये थे ना ये सलेक्टेड एजेंडा के साथ आके अब चैनल पर आके इनके प्रवक्ता भी सलेक्टेड एजेंडा के साथ आते हैं इनके जेल में आवर मोहार रहेंगी बसनेंट कुद कि उ सब्सक्राइब हो इसे बिल्क हें जरा यह यह सवाल इकाश दीपूरीशारणनी आप थे लेकिन बिजेनार नहीं जेल में हर तरह की सुविधा दी जा रही है घर का खाना मिल रहा है और हर तरह की सुविधा है मिडिकल जाच हो रही है फिर भी आप लोग ऐसा कह रहे हैं दूसरी तरफ आप जो आरोप लगाते हैं उसका खंडन आ जाता है तथ्यात्मक रूप से गल करता है वो अभी चल रहा है क्या देखिए रंजी जी मुझे तो ऐसा लग रहा है कि जो बच्पन में जैसे दो लोग दो बच्चे मिलके तीसरे का बुली करते हैं वैसे मुझे लगता है यहां पर कभी जबी तो हम अच्छा हमने तस्वीरे आपको दिखाई कि क्या यह गल कौन सी गलत बात में कह रहा हूं क्या आपके नेता अरविंद केजरिवाल ने दो बार माफी नहीं मांगी है क्या अरुन जेटली के मामले माफी नहीं मांगी क्या कि गलत बयानी की उन्होंने कोई ऐसी बात कह रहा हूं मैं तथ्यात्मा गुरुप से गलत हो तो मुझे बत पहले आतिशी जी के उपर सवाल खड़ा किया गया था कि वो हर बार आके एक शबूपा छोड़ देते हैं यह नहीं उनको बीजीपी वाले खरीदना चाहते हैं यह सब मैं बताना चाहता हूँ आपके चानल पे लीज ये वेरिफाई करिए 2014 में वाइस प्रेसिडेंट भारते जंता पार्टी डागर साब में कैमरा पे चार करोड में दिनेश महोनिया मेले आमाधी पार्टी को खरीदने की कोशिश की तो आतिशी को बताना चाहिए कि उनको किसने फोन किया अरे बड़ी बात है यह तो इतनी बड़ी बात है आप पार्टी है इनको तो बताना चाहिए कि आपने कैसे नहीं फोन रिकॉर्ड किया बीजे पिनेता ने किया आपको एक्स्पोज करना चाहिए उस प्रेश्व correctly ने должно कर ते अगर उसको जस्टिपाइट रही है इतना ही वक्त अब नहीं है आकास्ट पूल जरा पाच्वा रुजहान लेते हैं और फिर जल्दी से हम आज देश के मूड मीटर के वीनर्स का वेनाउस नामा में करना है इसलिए बीजेपी में शामिल होने का दवाव वाला आरोप लगा क कि आतिशी फस गई है यह हमने पूचा था यह पाच्वा सवाल था और इसके जवाब में आपने क्या कहा है बासट फिजदी लोगों ने कहा है कि हां जूटा आरोप लगाया गया नहीं आरोप सही है ऐसा मानने वाले लोग सिर्क दो फिजदी है और 35 फिजदी लोग कह रह हैं दिल्ली के इनके मोबाइल का आखरी चार डिजिट हमने उसमें दिखाया और साथी सुबोध हैं उत्तर प्रदेश के और पिंकी यादाव बिहार की हैं ये आज हमारे चार लकी वोटर हैं और इस वीच एक बड़ी खबर आ रही है अर्विंद केजरिवाल को लेकर अर् और वो अर्विंद केजरिवाल से जेल में मुलाकात करना चाहते हैं तो आपने देखा था कि जब गिरफतारी हुई थी उसके ठीक अगले दिन भगवंतमान दिल्ली आये थे और उनके घर गए थे उनकी पत्नी से मुलाकात की थी और अब भगवंतमान ने समय मांगा है कि जाजये हुआ